बड़े बुजुर्ग, छोटे भाई और मेरी उम्र के नौजवानों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। भरपूर पैसा पर खेल एक ऐसा में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टॉक मार्केट से रिलेटेड टर्म्स का जो पार्ट सेवन है, इसमें क्या क्या टर्म्स आती है उसके बारे में आज हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि सेक्टर क्या होता है। जैसे कि हम मार्केट में देखते हैं कि बहुत बार जिक्र होता है banking sector, metal sector, pharma sector और gas sector, oil and gas sector, उसके बाद में बहुत सारे सेक्टर्स हैं मार्केट में, कम्युनिकेशन सेक्टर इस तरह से। उसके बाद में जो गारमेंट्स होते हैं उनके सेक्टर्स होते हैं, रॉ मटेरियल जो होते हैं उनके सेक्टर्स होते हैं, एनर्जी सेक्टर्स होते हैं, बहुत सारे सेक्टर्स हैं। तो फार्मा सेक्टर्स में अगर हम देखेंगे तो जितनी भी मेडिकल की कंपनियां हैं, सन फार्मा, लुपिन, डॉक्टर रेड्डी, इस तरह की, सिप्ला, इस तरह की जो कंपनियां हैं उन्हें हम बोलेंगे फार्मा सेक्टर। ठीक है, वो जिस सेक्टर के अंदर आती है। तो बैंकिंग सेक्टर में सारे बैंक्स आते हैं, जितने भी टोटल बैंक्स है वो बैंकिंग सेक्टर में आते हैं। बैंकिंग सेक्टर के दो सेक्टर्स है, एक पब्लिक सेक्टर है और एक प्राइवेट सेक्टर है। पब्लिक सेक्टर में जो सरकारी बैंक्स होती है, जैसे State Bank of India, Union Bank, इस तरह की जो बैंक्स होती है वो है पब्लिक सेक्टर। प्राइवेट सेक्टर जो है H D F C bank, I C I C I bank, Axis bank, ये जो बैंक्स है ये आते हैं प्राइवेट सेक्टर में। इस तरह के होते हैं सेक्टर, वही है। और दूसरा सेकेंडरी ऑफरिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्टर है स्टॉक मार्केट का। अगर इससे रिलेटेड अगर कोई न्यूज़ आती है तो वाकई में उसे गौर से देखना चाहिए। यानी कि होता क्या है कि मार्केट में रिलायंस जैसी कंपनियां होती है ना, जो कि बहुत अभी नाम कमा रही हैं, तो जब ऐसी कंपनियां होती है, जब उनके दिन अच्छे होते हैं तो वो मार्केट में ना मौका नहीं छोड़ना चाहती है अपना प्रभुत्व बनाने का। तो ऐसी कंपनियां करती क्या है बाद में, सेकेंडरी ऑफरिंग लाती है। सेकेंडरी ऑफरिंग में क्या करते हैं वो लोग कि शेयर्स को इश्यू करते हैं और ज़्यादा मात्रा में। जब पहले तो शेयर्स उनके पास है ही, और उसके बाद में भी वो शेयर्स इश्यू करते हैं क्योंकि उनके प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं। वैसे शेयर्स की जो संख्या बढ़ना कंपनी के लिए ठीक नहीं है, खास करके शेयर होल्डर्स के लिए, क्योंकि शेयर्स की संख्या बढ़ेगी तो वो जो हिस्सेदारी है वो तो कम होगी ना, यानी कि प्राइस अब ज़्यादा मात्रा होगी तो कम चीज़ बटेगी ना, कम मात्रा होगी तो ज़्यादा चीज़ बटेगी। तो वही चीज़ है, शेयर होल्डर्स के लिए तो ठीक नहीं है कि भाई शेयर्स की संख्या बढ़ रही है तो उनकी वैल्यू घटती है, लेकिन बाद में कंपनी के लिए ठीक है, क्योंकि कंपनी क्या करती है तभी सेकेंडरी ऑफरिंग लाती है जब कंपनी को लगता है कि नहीं अब उसकी जो प्रोडक्ट है, उसकी जो उत्पादन है, उसका जो उत्पादन है वो क्या मार्केट में बहुत चलने वाला है और उसकी बहुत बिक्री होने वाली है। जब ऐसा होगा तो उनका प्रॉफिट भी बढ़ेगा, जब उनका प्रॉफिट बढ़ेगा तो उनके शेयर्स की जो प्राइस है वो भी बढ़ने लगेगी, तो बाद में कंपनी को फ़ायदे की ही बात होती है। तो इस तरह से क्या करते हैं फिर वो पैसा इकट्ठा करने के लिए मार्केट से अपने जो बिजनेस है उसको बढ़ाने के लिए मार्केट से पैसा इकट्ठा करने के लिए वो ज़्यादा मात्रा में शेयर्स को इश्यू करते हैं। इसी फैक्टर को या इसी टर्म को बोलते हैं सेकेंडरी ऑफरिंग, और कुछ भी नहीं है। और Annual Report जैसे कि देखिए बहुत बड़े-बड़े इन्वेस्टर क्या करते हैं, कंपनी को जानने के लिए उसकी बहुत सारे रिपोर्ट्स पढ़ते हैं। तो ये एक Annual Report है जिसे हम वार्षिक रिपोर्ट भी बोलते हैं। तो इस रिपोर्ट को पढ़ने के बाद ही वो इन्वेस्ट करते हैं। और आगे जो फैक्टर आ रहा है वो Arbitrage है। Arbitrage का मतलब होता है मुनाफा।
होता क्या है कि जो बिजनेसमैन होते हैं, व्यापारी होते हैं, बहुत बार आपने देखा होगा कि एक बाज़ार से सामान खरीदते हैं, जैसे गुजरात से कपड़े खरीदेंगे और उड़ीसा में जाकर, भुवनेश्वर में जाकर बेच देंगे, मुंबई से गारमेंट्स खरीदेंगे और कलकत्ता में आकर बेचेंगे। तो इस, ये जो फैक्टर है, ये जो प्रोसेस है, ये Arbitrage के अंदर आती है। यानी कि एक बाज़ार से, यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है, आप समझ सकते हो तो। वैसे मैं बहुत ही सिंपल उसका ब्रेकअप करके कि Arbitrage उस चीज़ से रिलेटेड है कि यानी कि कोई चीज़ आपको किसी मार्केट में दस रुपये में मिल रही है और उसी चीज़ की कीमत तीसरी मार्केट में दस रुपये पचास पैसे है, तो आप दस रुपये से वहाँ चीज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में खरीदोगे और जो जहाँ पर दस रुपये पचास पैसे उसकी कीमत है वहाँ पर जाकर उसे आप बेचोगे, क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा मात्रा में चीज़ें खरीदी है तो आपको जो प्रॉफिट मार्जिन है वो आपकी बढ़ जाती है, एग्रीगेट जो मार्जिन है वो आपकी बढ़ जाती है, वो होता है Arbitrage. और Averaging Down होती है जब कोई किसी की कीमत मान लो दस रुपये है, आठ दिन के बाद उसकी कीमत नौ हो गई है, उसके और आठ दिन के बाद उसकी आठ हो गई है, सात हो गई है, और कभी एक ऐसा समय आता है कि उसकी कीमत बहुत नीचे जाती है, तो आप क्या करते हो, आपने तो बहुत ऊपर खरीदा है उस चीज़ को, दस रुपये में खरीदा है, तो आप चाहते हो कि नहीं यार अभी तो मैं बेचूंगा तो नहीं इसे, ये बढ़ने वाली है, जबकि आपको पता है कि ये बढ़ने वाली है, तो आप उसे एवरेज करोगे। लेकिन ध्यान रखना ऑप्शन में कभी एवरेज मत करना, स्टॉक्स में आप कर सकते हो वो भी अच्छे, खराब स्टॉक्स में एवरेज भी नहीं करना चाहिए। तो वो क्या करते हैं फिर दस रुपये की चीज़ जब पाँच रुपये में हो जाती है तो उसे एवरेज करते हैं। कभी दस रुपये में उन्होंने अगर मान लो दस शेयर खरीदे हैं, वापस पाँच रुपये में फिर दस खरीदे हैं, तो उनकी एवरेज प्राइस, क्योंकि उनके पास बीस शेयर है और एक पाँच दस शेयर की कीमत पाँच रुपये है और बाकी जो दस बचे हैं उनकी कीमत दस रुपये है। जब उनका एवरेज हो जाता है तो वो दस और पाँच की एग्जैक्टली दस और पाँच के बीच की कीमत मिलती है उनको साढ़े सात रुपये, यानी कि उनके पास जो बीस शेयर है वो साढ़े सात रुपये के हो जाते हैं। जब अब क्या है, मार्केट जब बढ़ने लगती है तो पाँच रुपये से दस रुपये तक जाना बहुत मुश्किल होता है बहुत कम समय में। तो मार्केट क्या करती है, पर्टिकुलर स्टॉक की पाँच रुपये से आठ रुपये सात रुपये तक जा सकती है बहुत जल्दी। तो ऐसे में क्या करते हैं वो फिर एग्जिट करने के लिए एवरेज करते हैं, या फिर अच्छे स्टॉक्स होते हैं तो उन्हें होल्ड भी कर सकते हैं अच्छे प्रॉफिट के लिए। बहुत नीचे आने का, जैसे कि कल परसों रिलायंस बहुत नीचे आया था, तो नीचे आने के बाद मैंने ऑप्शंस में भी लगाया और उसके बाद में मैंने उसमें उस उसके जो स्टॉक्स में भी लगाया, तो बहुत अच्छा मुनाफा हुआ है। ये होता है, कई लोग बहुत नीचे आने का इंतज़ार करते हैं फिर उसे एवरेज करते हैं, छोड़ते नहीं। बहुत प्यारे प्यारे स्टॉक्स हैं, हमने कई ऐसे स्टॉक्स हैं, रिलायंस इंडस्ट्री है, बजाज फाइनेंस है, बहुत सारा मतलब थोड़ा थोड़ा करके थोड़ा थोड़ा करके जब हम ये नौ सौ रुपये में रिलायंस इंडस्ट्रीज था अभी मार्च में और बजाज फाइनेंस उन्नीस सौ रुपये, तब से हम इसमें कर रहे हैं, जबकि तब से लेकर अभी तक दोनों स्टॉक्स डबल से भी ऊपर चले गए हैं। ये है आ, खरीदना बेचना खरीदना बेचना। अगर आप अच्छे एक्सपर्ट्स हैं तो यही करना चाहिए मार्केट में, क्योंकि मार्केट जब गिरती है तो आपको निकलने का चांस बहुत ही कम देती है, क्योंकि मार्केट का हिसाब ही ऐसा है। और इसीलिए जबकि मैं होल्डिंग करके रखता तो दोनों में बहुत अच्छा प्रॉफिट हो जाता, लेकिन उसी के बराबर मैंने शायद निकाल लिया है। तो ये होता है एवरेजिंग, या फिर ये तो मैं अभी जो बात कर रहा था वो कुछ अलग फैक्टर था। चलो एनीवेज, नेक्स्ट है बियर मार्केट। बियर मार्केट यानी कि बियर, बियर का मतलब ये मत समझना आप, ठीक है। बियर का मतलब होता है कि कमज़ोर, है ना, लाल रंग। यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, बियर का मतलब होता है लाल रंग, बियर का मतलब होता है कमज़ोर। शेयर बाजार में गिरावट की प्रवृत्ति या गिरते शेयर की अवधि के लिए ट्रेडिंग स्टॉक, यह एक बैल बाजार बियर बाजार के विपरीत है। बियर मतलब भालू, तो ये पुराने लोगों ने नाम दे रखे हैं इन स्टॉक्स मार्केट में ना, कौन सा बियर होना चाहिए, कौन सा बुल होना चाहिए, अपनी अपनी ताकत के अनुसार, क्योंकि बुल में ताकत होती है ना तो बहुत स्पीड से भागता है, तो बाजार जब ऊपर भागता है तो वो स्पीड से भागता है, और भालू, भालू जब अपना धीमी चाल में चलता है, तो इस हिसाब से लोगों ने उनके नाम रखे हैं। तो बियर बाजार मतलब गिरावट का बाजार, कमजोर बाजार। बीटा, एक शेयर की कीमत और पूरे बाजार की आवाजाही के बीच संबंध का मापन। यदि स्टॉक एक्स वाई जेड में 1.5 का बीटा है तो इसका मतलब है कि बाजार में हर अंक की चाल के लिए स्टॉक एक्स वाई जेड 1.5 अंक चलता है। इसे समझ लेना, बीटा वगैरह ये भी काम की चीज़ें होती है। और बुर्स, बुर्स एक क्या है, जैसे हम बोलते हैं ना शेयर बाजार, बुर्स भी एक शेयर बाजार ही है। जैसे कि कोई कोई बोलता है यार मेरे पास घर है, कोई बोलता है मेरे पास मकान है, तो मकान भी वही चीज़ है और घर भी वही चीज़ है। हम उसे शेयर बार मार्केट बोलते हैं, हम उसे स्टॉक मार्केट बोलते हैं, हम उसे करन अपना इक्विटी मार्केट बोलते हैं ना, कई तरह के नाम हैं शेयर बाजार के। तो किसी देश में बुर्स भी बोलते हैं, तो बुर्स जहाँ पर आता है तो वो भी एक शेयर बाजार से संबंधित ही है। अब देखिए बुल मार्केट, एक्चुअली ये बियर के नज़दीक होना चाहिए था, पिछले बार जब चला था बियर तो उसके विपरीत है ये बुल, बुल मार्केट। ये एक्चुअली ये पीछे जो पिछले वाली स्लाइड में जब बियर चला था तो उसके नीचे होना चाहिए था एक्चुअली ये बुल मार्केट। जब शेयर बाजार एक पूरे रूप में शेयर की बढ़ती कीमतों की लंबी अवधि में, चलो मैं अपने अपनी भाषा में बताता हूँ, बुल मार्केट मतलब क्या है कि मार्केट क्या करती है। आ, मार्केट का मैं आपको एक बता देता हूँ एक्चुअली मार्केट का फंडा क्या है, मार्केट चलती कैसी है। देखिए ये गई, अब ये लाल रंग का है, यहाँ पर बताता हूँ, ये मार्केट गई यहाँ पर, उसके बाद ये मार्केट यहाँ पर गई, उसके बाद आ, मार्केट गिरेगी। अब मार्केट गिरेगी क्योंकि यहाँ पर लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, और उसके बाद मार्केट गिरेगी, ये गिर गिर गई, ये गिर गई। अब अगली बार क्या है, यहाँ पर डिमांड जोन आ जाता है मार्केट का। ये मार्केट का फीचर ही ऐसा है, आप जितना ज़्यादा पढ़ने की कोशिश करेंगे ना, ये सब ग्राफ समझने के लिए आपको F I S D S के आंकड़ों को समझना पड़ेगा, दिन को समझना पड़ेगा, कौन से दिन कौन से स्टॉक, और ये बहुत सारी चीज़ें हैं यार इसमें समझने के लिए। मौसम को समझना पड़ेगा, हजार्ड्स यानी कि जो वैश्विक आपदाएँ होती है जैसे कि कोरोना वायरस, भूकंप वगैरह, इस तरह की लड़ाई, ये सब इनको समझना पड़ेगा। इन सब के ऊपर चलते हैं चार्ट्स, ठीक है। तो और ये जो चार्ट इसीलिए ऊपर नीचे होता है, ये बहुत ही नॉर्मल फैक्टर है। अगर आप ये चीज़ को समझ गए ना कि चार्ट ऐसे क्यों चलता है करके, तो आपको है ना कसम से कोई नहीं हरा सकता, बहुत प्रॉफिट कमाओगे।
तो ये देखिए क्यों ऐसे होता है ये चार्ट, ऐसे क्यों होता है। चलो अभी भले ही छोटे टर्म्स में बताएंगे, छोटी ज़्यादा टर्म्स को कवर नहीं करेंगे, लेकिन जो भी करेंगे बहुत ही अच्छे से क्लियर करेंगे। ओके, चलो इस, इस स्लाइड के बाद वीडियो बंद कर देंगे। तो ये देखिए अब ये हुआ है, अगली बार क्या होगा, ये इसकी ज़रूरी नहीं है अभी इसके इस लो के नीचे जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं होता है मार्केट में। आ, हो सकता है यहाँ तक आ जाए और यहाँ से वापस ऊपर की तरफ चला जाए, ये भी हो सकता है, ठीक है। और इस तरह से जब दिन ख़राब चलेगा तो हो सकता है फिर इसका भी लो तोड़ दे, है ना। तो ये अभी इस बार मैं क्या करता हूँ, इस लेवल तक या इस लेवल तक लाता हूँ, ठीक है। ये जो एक लेवल है इसकी, मान लो कि ये इसका वो है। अब यहाँ से घूमेगा मार्केट, घूमेगी वापस, वापस से घूमेगी इस तरह से। तो ये क्यों होता है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर किसी ने ख़रीदा है, मार्केट को ऊपर ले गया। और मार्केट में बहुत तरह के लोग होते हैं, कुछ डरने वाले भी होते हैं, कुछ बड़े दिल वाले भी होते हैं, वो अपनी पोजीशन को बरकरार रखते हैं। जब डरने वाले होते हैं हमारे जैसे, हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट आ गया, यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लेंगे वो। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर सेलिंग प्रेशर आ जाएगा, यहाँ पर सप्लाई जोन आ जाएगा उसका स्टॉक मार्केट का। ये सिर्फ इसी दो कैंडल से रिलेटेड नहीं है, ये पहले से ही आ रहा है। ये जो लाइन है ना, अक्रॉस द चार्ट गई है, अक्रॉस द चार्ट, यानी कि चार्ट जहाँ से शुरू हुआ वहाँ से ये लाइन आती है, इमेजिनरी लाइन। जैसे कि हम अक्षांश और रेखांश, जो इमेजिनरी लाइन है ना, लेकिन सारी दुनिया उसी के ऊपर चलती है, चलती है ना। आपने कभी इस लाइन को देखा है क्या, जो, जो इक्वेटर जो होते हैं, अक्षांश रेखाएं और, और कौन सी रेखाएं होती हैं वो, कर्कवृत्त और अक्षवृत्त जिसे हम बोलते हैं, तो किसी ने देखा तो नहीं है। इंटरनेशनल बॉर्डर भी किसी ने पर्टिकुलर देखा नहीं कि भाई भगवान ने यहाँ पर स्टैम्प मार दिया कि यही, यहीं से बॉर्डर शुरू है, यहीं पर इक्वेटर है, सब इमेजिनरी है, लेकिन उसके बगैर नहीं चल सकता, कोई हवाई जहाज़ उड़ ही नहीं सकता। किसी डिग्री के अगर नहीं लगाएंगे उसको तो दोनों हवाई जहाज़ टकर जाएंगे हवा में। एक बराबर हाइट देते हैं ना, वो सब इमेजिनरी है ज़रूर, लेकिन बहुत ही काम की चीज़ है, उसके बगैर काम नहीं चलता। वैसे ही ये लाइनें होती है, ये आपको अक्रॉस द लाइन जाती ज़रूर है, इमेजिनरी जैसी लगती ज़रूर है, लेकिन जो चार्ट है ना, आपको खेलने के लिए बाज़ार में इन लाइनों का बहुत ही बड़ा महत्व है। इसके बगैर आप मार्केट में टिक नहीं सकते। मैं इसी लाइन का, ऐसी चार्ट का और ट्रेंड लाइन का इस्तेमाल करके ही मार्केट में चलता हूँ कि कहाँ पर घुसना चाहिए, कहाँ पर उतरना चाहिए। जब आपको यहाँ पर लगता है कि यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है तो मार्केट यहाँ से बिल्कुल घूमेगी, हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली घूमेगी यहाँ से।
अगर नहीं कुछ घूमी तो यहाँ तक तो ज़रूर घूमेगी और यहाँ से फिर भले ही वापस आ जाए, कोई बात नहीं, लेकिन यहाँ से बाउंस बैक ज़रूर करेगी। क्योंकि मैं बहुत बार बताता हूँ ऑप्शंस खेलने वालों के लिए ना, खास करके ये चीज़ देखनी है ना तो आपको ऑप्शंस में बैंक निफ्टी में जाना पड़ेगा, जो बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होता है। वहाँ पर क्या होता है, ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस का बहुत मतलब ट्रांसपेरेंट एग्जाम्पल आपको मिलता है। जैसे ही यहाँ पर सपोर्ट पर कोई प्राइस गई, इंडेक्स की प्राइस गई, बैंक निफ्टी गया और तुरंत बाउंस मारेगा। आज तक मैंने कितने ऐसे चांसेस देखे, कितने ऐसे मौके देखे, तुरंत वहाँ से बाउंस मारेगा। मुझे लगता है कि अब यहाँ से ही गया ना बाजार, चढ़ते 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 यहाँ गया ना, और यहाँ पर इसकी रेजिस्टेंस है, तो यहाँ से बैक ज़रूर आएगा वो, यहाँ से ना बैक ज़रूर आएगा, भले ही बाद में ऊपर चला जाएगा, लेकिन उस पल के लिए 40 पॉइंट के लिए, 50 पॉइंट के लिए, 30 पॉइंट के लिए बैक ज़रूर मारेगा डाउन के लिए। और यहीं पर हम सेल करते हैं। सिर्फ हम नहीं, मार्केट में ऐसे बहुत धुरंधर हैं जो इसी पॉइंट का इंतज़ार करते हैं और यहीं से फिर सेल करेंगे और यहाँ तक आएगा। और बहुत लोग ऐसे भी हैं, उन्हें पता है कि यहाँ पर सेल करने से मार्केट ज़्यादा नीचे नहीं जाएगी, मार्केट यहाँ से भी रिटर्न बैक मारेगी, तो यहाँ पर बायर्स भी बैठे हैं। तो लोग इस तरह लूप्स में बहुत पैसा कमाते हैं यार, बहुत मज़ा आता है कसम से। जब मैं बिजी नहीं रहता हूँ ना, जब फ्री रहता हूँ ना मैं, तो मैं कैंडल के सामने बैठता हूँ, तो मुझे पता लगता है कि ये कैंडल अब इतना पॉइंट्स मूव करेगी, तो मैं एग्जैक्टली मतलब ये लगा लो कि मशीन मशीन है पैसे छापने की। ये जो चार्ट्स वगैरह है, आप आराम से, अगर आपके अंदर कलेजा है ना दोस्त, तो आप बहुत ज़्यादा मात्रा में पैसा कमाओगे। सौ, पाँच सौ, हज़ार तो यार बाएं हाथ का खेल है मार्केट से निकालना। जब आप डेली इतना नहीं निकालोगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। बाकी डेली पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, ये तो चलो खैर बड़ी बात है, आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा, लेकिन पाँच सौ हज़ार रुपये तो नॉर्मल बात है। तो इसी चार्ट का इस्तेमाल करते हैं, यही मार्केट फिर जाता है, फिर यहाँ आता है, यहाँ फिर बायर्स बैठे हैं, इन लोगों को पता है कि यहाँ से नीचे प्राइस नहीं जाएगी, फिर खरीदते हैं, फिर इस तरह से चार्ट ऊपर जाता है। यहाँ पर अब क्या होता है कि जैसे बस स्टैंड में, रेलवे स्टेशन में या फिर रोड पर पकड़ लो, कहीं पर भी चलने के लिए क्या है, एक पर्टिकुलर लाइन बनाई होती है, खड़े रहने के लिए पर्टिकुलर लाइन बनाई होती है। लेकिन क्या लोग उसी लाइन के ऊपर खड़े रहते हैं? नहीं रहते हैं ना। स्टेशन में या फिर किसी बस स्टैंड में बैठने के लिए बनाए रहते हैं कि भाई यहाँ पर आपके बैठने के लिए जगह है, लेकिन यात्री सब वहीं नहीं बैठते हैं ना। कोई उधर मुंह करता है, कोई किधर मुंह करता है, कोई उस चेयर के के ऊपर नहीं बैठता है, नीचे बैठता है, कोई सामान ही चेयर के ऊपर रखता है। तो इस तरह से तितर बितर होता है। तो मार्केट में भी यही होता है, किसी को लगता है कि यहाँ पर सेलिंग पॉइंट है तो यहाँ से सेल करता है, किसी को लगता है नहीं यहाँ से नहीं है, मैं ऊपर से सेल करूँगा, तो वो वहाँ से सेल करता है। तो इसलिए प्राइस क्या है, ऊपर नीचे होती रहती है और अपना आ, फिर एक लास्ट में ये कि चार्ट का रूप ले लेती है।
तो बहुत मुझे लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पे हमने आज बात की है जो भविष्य में करने वाले थे। चलो कोई बात नहीं, एडवांस के तौर पर कर लिए। तो ये होती हैं चार्ट्स। हम बुल मार्केट की बात कर रहे थे लेकिन हम पहुंच गए यहाँ तक। चलो एनीवेज, अब है ब्रोकर। तो हमारा ब्रोकर है जीरोधा। तो जीरोधा क्या करता है, हमसे चार्ज करता है। हम जितने स्टॉक्स में वो कर लेते हैं उसका वो हमसे चार्ज कर लेता है कि भाई आपने इतने शेयर्स बेचे हैं तो आपका इतना कमीशन लगता है, तो उसे बोलते हैं ब्रोकर। और बिड प्राइस मतलब बोली, जैसे आप जैसे प्राइस दो प्रकार की होती है, एक बिड प्राइस होती है और एक आस्क प्राइस होती है। आस्क प्राइस मतलब वो क्या आपको बोल रहा है कि इतने में मैं बेचना चाहता हूँ, है ना। कोई भी शेयर अगर बेचना है तो मैं इतने रुपए में बेचना चाहता हूँ, तो उसे बोलेंगे आस्क प्राइस, यानी कि सेलिंग प्राइस। और ये जो बीड प्राइस होती है ये होती है खरीदने वाली प्राइस, यानी कि अगर आप किसी स्टॉक को खरीदने जाओगे तो आप बोलोगे नहीं मैं इसकी कीमत दस रुपये ही दूंगा, क्योंकि इसकी कीमत दस रुपये से ज़्यादा मुझे नहीं लग रही है। तो आप उसे क्या करोगे, सिर्फ दस रुपये में दोगे। लेकिन बेचने वाला क्या करेगा, उसे बोलेगा कि नहीं मैं इसे ग्यारह रुपये में बेचूंगा, ठीक है। तो ये हो गई आस्क प्राइस और ये जो प्राइस हो गई ये बीड प्राइस हो गई, क्योंकि आप उसे दस रुपये में उसकी बीड लगा रहे हो। तो ये है, यहीं तक आ, करते हैं। उसके बाद बाकी जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे। बहुत सारी टर्म्स है, अभी भी मुझे लगता है कि मुझे पाँच छः वीडियोस को और बनाना पड़ेगा। उसके बाद बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेप्स में हम जाने वाले हैं। एडवांस, ये बेसिक है, बेसिक के बाद हम एडवांस की तरफ जाएंगे। और सबसे पहले मैं आपको कैंडल्स के बारे में बताऊंगा कि भाई ये कैंडल ऐसी होती है, ये कैंडल वैसी होती है, है ना। किस कैंडल का रिवर्सल कैंडल कौन सी होती है, अगर नीचे है डाउन ट्रेंड में जा रही है तो वहाँ से रिवर्सल कौन सी है, अप ट्रेंड में जा रही है तो वहाँ से रिवर्सल। बहुत सारे है यार, मज़ा आ जाएगा कसम से। अगर आप पाँच मिनट दोगे ना तो मैं कसम से बोलता हूँ, बहुत सच्चे दिल वाला इंसान हूँ, आपको एक एक चीज़ बताऊँगा, एक एक चीज़ जो मैं करता हूँ। मैं ऐसे लालच नहीं दूंगा कि आप ये ऐसे कर लीजिए, हम आपको कॉल दे दें देते रहेंगे, आप इतना मुनाफा कमाएंगे। मुनाफा ये जो समंदर है ना, इसमें बहुत हीरे रखे यार। आपको जितने हीरे निकालने हैं ना, आपके अंदर कैपेसिटी कितनी है उसके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना दम रखते हो। दुनिया भर का पैसा बिखरा हुआ है यहाँ पर, लेकिन आपके अंदर वो कलेजा और वो दम और वो दिमाग होना चाहिए। तो आप अपने हिसाब से, हम सब अपनी औकात से मार्केट से पैसा निकालते हैं और गंवाते भी उसी हिसाब से हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं सीखने के लिए, एक बहुत सारे फैक्टर्स मैं ऐसे बताऊंगा कि आज मार्केट चढ़ा है तो कल क्या करेगा, कल चढ़ा है तो आज परसों क्या करेगा, मतलब कौन से आंकड़े होते हैं वो, उन ऐसे आंकड़ों के बारे में मैं आपको रियलिटी बताऊंगा कि एग्जैक्टली मैच करते हैं, जबकि एफ I Is और डी I Is में बहुत अंतर है, लेकिन फिर भी उनके आंकड़े एग्जैक्टली मैच क्यों करते हैं, क्या कारण है, उनके बारे में भी बहुत सारा रिसर्च हम करेंगे, अपने लेवल पर रिसर्च करेंगे। तो आपको बने रहना होगा लेकिन हमारे साथ में, क्योंकि अगर ऐसा आप करोगे तभी आपको कुछ समझ में आ पाएगा। अगर जिन लोगों ने अकाउंट नहीं खोला है तो वो अकाउंट भी खोल सकते हैं और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बहुत बातें हो गई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।